पुलिस के भेश में लोगों से ठगी करने वाला एक शक्स यूपी के इटावा जिले में सिविल लाइन पुलिस और क्राइम ब्रांच के हथे चड़ा है ये फरजी IPS अब तक लोगों को नौकरी दिलाने के नाम पर 60 लाख रुपे से ज्यादा की ठगी कर चुका है पुलिस ने उसे ग्वालियर बस टैंड से गिरफतार किया वो उस समय वहां भी रौग गाठ रहा था SSP ने बताया कि पुलिस को पिछले दिनों सूचना मिल रही थी कि एक व्यक्ती IPS अधिकारी की वर्दी पहन कर अपनी कार से घूम रहा है इस शक्स का नाम अमित राजवीर सिंग बताया गया है तलाशी में पुलिस को उसके पास उपनिरिक्षक का पहचान पत्र मिला साथी फरजी अपसर के पास IPS की वर्दी, दो मोबाइल और एक नेम प्लेट भी मिली SSP ने दावा किया है कि पूछताश में अमित ने अपना गुना सुईकार कर लिया है अभी तक नौकरी दिलाने के नाम पर वो लोगों से करीब 60 लाक रुपए एट चुका है उसके खिलाफ धोका धड़ी की धाराओं में रिपोर्ट दर्जकर आवश्यक कारवाई के बाद जेल भेज दिया गया है पकड़े गए ठग ने एक महिला सिपाही से शादी भी की है फरजी वाडे में महिला सिपाही की भूमिका की भी जाच पुलिस कर रही है सोशल मीडिया पर खबरों की लगातार अपडेट के लिए आप देखते रहे हमारे चैनल को और हमें सब्सक्राइब भी करें पुलिस के भेश में लोगों से ठगी करने वाला एक शक्स यूपी के इटावा जिले में सिविल लाइन पुलिस और क्राइम प्रांच के हथे चड़ा है ये फरजी आईपियस अब तक लोगों को नौकरी दिलाने के नाम पर 60 लाख रुपे से ज्यादा की ठगी कर चुका है पुलिस ने उसे ग्वालियर बस टैंड से गिरफतार किया वो उस समय वहाँ भी रौग गाठ रहा था SSP ने बताया कि पुलिस को पिछले दिनों सूचना मिल रही थी कि एक व्यक्ती IPS अधिकारी की वर्दी पहन कर अपनी कार से घूम रहा है इस शक्स का नाम अमीत राजवीर सिंग बताया गया है तलाशी में पुलिस को उसके पास उपनिरिक्षक का पहचान पत्र मिला साथी फरजी अपसर के पास IPS की वर्दी, दो मोबाइल और एक नेम प्लेट भी मिली SSP ने दावा किया है कि पूछताश में अमित ने अपना गुना सुईकार कर लिया है अभी तक नौकरी दिलाने के नाम पर वो लोगों से करीब 60 लाक रुपए एट चुका है उसके खिलाफ धोका धड़ी की धाराओं में रिपोर्ट दर्जकर आवश्यक कारवाई के बाद जेल भेज दिया गया है पकड़े गए ठग ने एक महिला सिपाही से शादी भी की है फरजी वाड़े में महिला सिपाही की भूमिका की भी जाच पुलिस कर रही है सोशल मीडिया पर खबरों की लगातार अपडेट के लिए आप देखते रही हमारे चैनल को और हमें सब्सक्राइब भी करें